कि दम तीखा मोड देखो एक ट्रकारी है चिल्पी घाटी में यह क्या देखने को मिल रहा है तार वह फटर फटर बचता नहीं गारी के साथ होता नहीं होता नहीं दुख लगता है तो बस गाड़ी को धोलेंगे और उसके बाद आपको मतलब हैंड ओवर करती जाएगी जेनरल चेक अप करके तो गाड़ी हम लेकर आ चुके थे थोड़ा सा रात हो गया था क्योंकि अपन गया थे ग्रैंड विटारा के शूट के लिए अभी कहें कि अभी मैं निकला हुआ क्योंकि इसमें डलता है पेट्रोल पेट्रोल के बीना यह चलती नहीं है और अभी आपको रियल टाइम जो माइलेज है वो पता चल जाएगा जैरी का कि एक्ट्वल में कितना दे रही है माइलेज तो हमारी जैरी की जो टंकी है वो करीब 34.16 लीटर के करीब में भरी मतलब 3500 रुपए का पेट्रोल अभी इसके अंदर गया और 502 किलो मीटर चली तो यह जो मतलब माइलेज है ना करीब करीब निकलता है 14.6 यानी साड़े 14 किलो मीटर पर लीटर की माइलेज अभी यह निकाल कर दे रही है यार दमी एक्जैक्ट है यह पता नहीं कैसे हो गया यह मतलब मैंने देखा हुआ है कि यह फीगर बगेर थोड़ा सा अप एंड डाउन जाता है माइडी से बट च तो क्या है कि ना अब एक बार और रिसेट करेंगे घर से जब अपन निकलेंगे भुपाल के लिए तब अभी हम ऑफिशली निकल चुके हैं भुपाल के लिए जो रूट है वो लिया गया यहां पर मतलब सिमगा चिल्पी होते हुए निकलेंगे नागपूर वाला नहीं लिया गया क्योंकि अभी क्या है कि नागपूर में पुलिस वाले थोड़े ना परिशान करते हैं यार क्य है कवरदा वाला ही है यह अभी अब आएगा कवरदा अल्मोस्ट अभी जो गाड़ी है वो 100 किलो मीटर कंप्लीट हो चुकी है और करीब एक बज़े के करीब निकले थे और अभी जो टाइम है करीब तीन बजने वाला है इधर क्या है कि गाय वागेरा काफी जादा है होगा था यहां अभे में होजा कि कुछ जिप्स वागारा ले ले रात कर ताइम है तो अभी जाए कि नहीं कुला हुआ है और चिल्पी यहां से करीब करीब राउंड 20 किलो मेटर बची हुई है बारीश हलकी हलकी सी अभी यहां पर साथ हो चुकी है ड्रिजलिंग है और ग अभी अपन है चिल्पी घाटी में और अभी एक अपन क्रॉस करें देरे देरे अभी थोड़ा से यहां पर विजिब्लीटी की कमी रहेगी क्योंकि बारिश भी हो रही है लगातार पेड़ पॉधा वगेरा यहां पर काफी ग्रिनरी है तो बारिश यहां पर कभी भी हो जा दम तीखा मोड देखो एक ट्रक आ रही है पहले क्रॉस करने देते हैं और ट्रक भी काफी लंबी है वो एक बार पीछे जाएगा फिर आगे आएगा उसके बाद में ही निकल पाएगा चिल्पी घाटी में यह क्या देखने को मिल रहा है थोड़ा थोड़ा सा यहां पर बीच बीच में तो दम वीजिबिटी थोड़ी कमी हो जा रही है दस परसेंट के आसपास चले जाता है तो यह चीज अभी नहीं देखने को मिल रही है अभी मतलब ठंडी का मौसाम आया नहीं है और यह होना स्टार्ट अभी हो गया अभी सुभा के बज़रें 6 बचे 5 मिनिट और यहां से जवलपूर करीब 70 किलो मेटर बचा हुआ है और भुपाल अगर देखा जया तो करीब 360 किलो मेटर तो अच्छा कासा कवर किया मतलब अभी यह जो ना बॉडर क्रोस करने के बाद जो गाड़ी कवर हुई है क्या कि रोड उसके बाद सनान था थोड़े थोड़े से बीच में गड़े गड़े हैं जैसे कि यह वाला जो डोड़ अभी आप देख रहे हूं ऐसी टाइप का है बीच बीच में गड़े हैं बाकी ठीक है कोई दिखकते नहीं है मज़ेदार है रोड चला सकते हो आराम से आप हंड्रेट की स्पीड कवर कर सकते हूं मैं हंड्रेट की स्पीड आराम से लेकर चला तो आइगेस रिखाल से एक से देड़ गंटे में 100 किलो मिटर तो आराम से चल गई गाड़ी और अभी अगर 14.4 km per liter का अभी है मीड में शो कर रहा है तो करीब अभी अगर मैं समय बताओं तो करीब हो रहा है साड़े साथ के करीब हो रहा है साड़े साथ बद चुका और अल्मोस्ट 400 किलो मिटर हो चुके हमारी जैरी के साथ में और पहला इसका मतलब देखा जाए तो यह लॉग क्योंकि अभी अपन इसको पहली बार मतलब बोपाल लेके जा रहें बोपाल आई थिंग मेरे ख्याल से साड़े 600 किलो मेटर है आना जाना टोटल वाइथ तेरा सो किलो मेटर के संथिंग का होने वाला रन गाड़ी का परफॉर्मेंस वगेरा के बारे में अगर बात करें तो कोई लाएक कोई इश्यू नहीं है रात में काफी अच्छा परफॉर्म कर रही थी टोटल हम लोग खुल मिला के मुझे मिला के मतलब 6 लोग बैठे हुए 6 है लोगों के हिसाब से भी देखा जाए तो गाड़ी में परफॉर्मेंस में कोई ड्रॉप नहीं है बस क्या है ना जो डिगगी है ना बहुत टाइमस में चीज बता रहा हो वह भटर भटर बचता ना वो थोड़ा सा बिकार लगता है बाकी और कोई इश्यू नहीं लगा म तो अब इसका जो सेकेंड फ्यूल ब्रेक है उसका टाइम आ चुक है रेंज 57 की दिखा रही है तो अब पेट्रोल इसमें डालाते हैं देखते कितना आता है और अज़र टोटल देखोगे तो एक चालीस सो का पेट्रोल लगा चत्तिस गड़ में एक सो दो रुपए और यहां पर एक सो नौ पॉइंट पांच पांच है 37.43 लीटर अभी जो पेट्रोल है हमने इसमें फिल करवाया है अब यहां से करीब 40 किलोमेटर अब दूर बचा हुआ है और बारा बच के 30 मिनट हो चुके तो अच्छा घासा टाइम कवर किया और अभी का बीच में अपन रुगे थे खाने के लिए 100 रुपय वाला दोशा खाने के लिए 100 रुपय का दोशा खाए इटली खाए और फिर वापस से निकल गया मतलब ऐसा हो गया ना कि पैसा इतना ज्यादा लगया कि थोड़ा ऐसा लग रहा था चीकन वागयरा भी खा सकते थे इतना पैसा लगा दाले तो बट कोई दिक कर द है वह थोड़े से बंद बंद से स्ट्राइक को अगयरा कुछ ऐसा सुनाई में आया हुआ है तो मैं बोला यहीं पर एक बार और फ्यूल अप करा लेते क्योंकि पैट्रोल यहां पर थोड़ा सा महेंगा है एक सो यहां पर आठ रुपय पर लिटर है और अपने यहां 102 है ल और यहां पर देखो यार नई अटीगा का यह हाल हो गया हुआ यह कि अभी हम लोग इत्मिनान से अच्छे तरीके से जा रहे थे और उतने में कुत्ता आया और क्या हुआ कि वह बीच रास्ते में का नाम से इदर उदर करने लगा और भाड़ाक से आके इस पेल लड़े त तो अब यह पूरा बंपर देखोंगे तो यहां से यह क्रैक मार गया यार नई गाड़ी का यह हाल हो गया और बहुत बिकार लगता यह पूरा बंपर नया डालना पड़ेगा क्या बोलोगे कैसे क्या बोलेंगे और इसे बीच रास्ते में यहां पर आया और इसके बार फिर वापस क्या दिमांगे में आया अपन जाहीर है उतने में वह वापस आ गया वीच रोड में और गाड़ी से हिट कर गया यह बंपर अगर अब लगर पूरा नया ही डालना पड़ेगा क्योंकि यह नीचे का अगर पूटा नहीं रहता ना तो सायद कुछ हो सकता था लेकिन अब नया डालना पड़ेगा और यह इसका टुटा वाले तो टुकड़ा फॉग लेंब का जो कवर है मैं बोला चलो अभी के लिए इसको लगा के रखते क्योंकि वह वाला पूश्यन बहुत ही जादा बेकार लग पर जो घाटी है वह फ्रॉस कर रहे है और कुद्रत का जो करिश्मा यह देखो यहां पर फॉग फॉग लब टाइम के अनुसार देखोगे तो आट बत के पांच मिनिट में और यहां पर फॉग है और हल्की बुद्दा बांदी है बारिश कम है नहीं बारिश है नहीं बस फॉग है कितना ही खुबसूरत लग रहा है यह देखो मस्त नहीं करें क्या कि अगर आप उस साइड व्यू से देखते ना तो वो ना मतलब पहाड़ बना ऐसा लगता है कि बादल जो पहाड़ पर उतर गया है ऐसा कुछ सिनेरी होता है